सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Raymond लिमिटेड शेयर के बारे में। अब इस स्टॉक में आप देखोगे तो यहाँ पे हमें ऑलमोस्ट एक परसेंट की यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है और यहाँ पे जो स्टॉक का करंट प्राइस चल रहा है वो है एटीन हंड्रेड एंड थर्टी सेवन रुपीज़ का। अब आपको याद हो तो कुछ दिन पहले मैंने आपको इसमें लेवल्स अपडेट करे थे और यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये जो एटीन थर्टी फोर रुपीज़ का प्राइस है ये यहाँ पे सपोर्ट का काम कर सकता है और एग्जैक्टली उसी एरिया के अराउंड ये आ चुका है यहाँ पे। अब यहाँ पे दो सिनेरियो बन के आ सकते हैं। अगर आज के दिन यहाँ पे हमें इस प्राइस के नीचे क्लोजिंग मिल जाती है, एटीन थर्टी फोर रुपीज़ के नीचे अगर क्लोजिंग मिल जाती है तो फिर स्टॉक में और वीकनेस देखने को मिल सकती है। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ऑलमोस्ट अपने इसी प्राइस के अराउंड ही आ चुका है और यहाँ पे भी मार्केट क्लोज होने में एक घंटा और बचा हुआ है। तो आप समझ सकते हो अगर यहाँ पे इसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो फिर हमारे लिए थोड़ा सा डाउन साइड का टारगेट्स एक्टिव हो जाएंगे। अब दूसरे सिनेरियो में क्या होता है कि इस एरिया के अराउंड ये एटीन थर्टी फोर के लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है। ठीक है, और कल के दिन हमें यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती हुई देखने को मिलती है इसी एरिया के अराउंड। इस तरीके की कैंडल या फिर इस तरीके की कैंडल बनती हुई देखने को मिलती है तो फिर हमें समझ आ जाएगा कि नीचे से यहाँ पे सपोर्ट मिलने की गुंजाइश बाकी है। तो अभी फ़िलहाल के लिए आपको बस ये चीज़ ध्यान में रखने की एटीन थर्टी फोर का लेवल ब्रेक ना हो तो ही हमारे लिए यहाँ पे ऊपर के चांसेस बनेंगे फिर आगे आने वाले कुछ डेज़ में। और अगर ये ब्रेक कर जाता है तो फिर नीचे के टारगेट्स एक्टिव हो जाएंगे। अगर यहाँ से रिवर्सल लेता है तो हमारे लिए पहला टारगेट निकल के आएगा नाइनटीन हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री रुपीज़ का। अगर यहाँ पे कल के दिन में ग्रीन कैंडल बनती है तो फिर हमारे लिए ऊपर के टारगेट्स एक्टिव हो जाएंगे। नियरेस्ट हमारे लिए नाइनटीन सिक्सटी थ्री का लेवल होने वाला है। तो यही अभी फ़िलहाल के लिए इसके अंदर टारगेट निकल के आ रहे हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। किसी भी और स्टॉक को लेके कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं उसको अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लूँगा। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।